सबसे पहले एंपनीकेशन जिसका नाम जूम है हलाकि मैं इसे पहले में यूज करता था गोटू मेटिंग यूज नहीं कर रहा हूं कि कुछ दिखते थी गोटू मेटिंग में जो कि जूम में नहीं है तो जून एप के थूरू आप जहे हमारी क्लास को अपने PC पे अपने सिस्टम पे किसी भी प्लैटफॉन चाहिए आपका Windows का हो या आपका Mac का हो या फिर आपका Android हो या फिर आपका आइपोन हो सारे प्लैटफॉर्म पे यह आपको वर्क करता है इसकी खासियत एंधिकी इस शेशन को आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं अगर आपने PC जोईन किया अदरवाज मैं तो PC करता हूं तो मैं इसको रिकॉर्ड करनाओ तो हर सेशन की recording मिलेगी रिकॉर्डिंग मिलने का पॉपस ए है कि आपको कितना भी अच्छा टीचर अच्छे तरीके से आपको पढ़ा दे लेकिन हमारा दिमाग हर चीज का तीन या चार परसेंट को ही मिम्राइज कर पाता है इसलिए रिकॉर्डिंग होते हैं आपके रिप्टेशन के लिए कि आप कोश्टन को बार-बार रिबीट मा करें और दूसरी चीज़ा है कि अगर आपको कहीं प्रॉलम फस्ते हैं तो तुरॉंत रिकॉर्डिंग साब देख सकते हैं कि कभी माल लेजे कि आपने छे महीने चाल वर एक्टन को हांत ने लगाया उसके बाद वापस इसकी जरुद पर गए तो उस केस में भी इसका इस्तिमाल आप कर सकते हैं को बैए इसके बार हमारे कोर्स के बारे में पढ़ने कि तरリके के बारे की थी बारे में ओर आपने के सेशन को मेरे साथ अब संधे हार चीज़ करेंगे करेंगे डिटेल में पम बेसिक ट्रीट दिवांस और साथ में हम आपको करके दिखाएंगे और फिर उसकी जो सेंपल फाइल है वह आपको भीजेंगे और उसके बाद जो है आप उसी सेंपल फाइल को आप अपने सिस्टम पे राउंडोड करके मेरी रिकॉर्डिंग को देखते हुए आप रिपीट करेंगे सबसे पहला काम क् पहले अच्छी तरीके से देखेंगे सीखेंगे फिर उसको वीडियो के जड़िए रिपीट करेंगे उसके बाद उस पर रिसर्स करेंगे मैं हर स्टुडेंट से कहता हूँ कि एवर डे आप फाइब कोश्टन्स पर प्यार रखें मुझसे पूछने के लिए कोश्टन्स के लिए हैं मैं अपने बैच साइब को छोटा रखा आऊ एक से पांच बच्चो पर बैच में रखा आँ ताकि में अर बच्चो पर कोश्टन्स का आंसर दे सकता अगर मैं 15-20 ग्रूप कर सांशव का अगर पंच्य नगा सब्सक्राइब लग गया तो क्लास के लिए टाइम बचेगा ही नहीं सारे कोश्चन आइसे मैंने बैच साइज को छोटा लगा है ताकि मैं हर स्टुडेन के कोश्चन का जवाब दे सके ठीक है और ट्रेनिंग क्लास्रूम से बेटर है क्लास्रूम में आपको सारी फैसलेटी के यहां मिल लगी है जैसे कि स्मॉल साइज बैच अपने हिसाब से कनेक्ट कर रहे हैं अपने घर से घर से ट्रेवल टाइम बच रहा है उसको आप यूज करोंगे प्रैक्टिस में तो इसीतर से इस्तेमाल करके आप अपने घर से इसको लर्न कर सब्सक्राइब दूसरी ची ऑपको बताते हैं, साथ में अपनी experience को भी आपको स्थीर कहते हैं. और advanced logical ऐसी चीज है, आप बिना working professionals की मदद से आप सीखने हैं. प्रोफेशनल वर्ड यूज करते हैं वो आपको एक्सल में एक्सपोर्ट बना दे ऐसा मेरा सख्य है क्योंकि जहां तक मैं सोचता हूं कि आपको एक्सल वही सिखा सकता है इस फिल्में कमें स्विल्म काम किया है कि और बदा पाई। उसका इस गलत हूं, यह आफ लोग अपनी हिसाब से सोच यह आघ को प्रप बढ़ते हैं। जो हमारा कोर्स इसको मैंने विपसाइट आई पीटी डाट कम पे डाल लगा है जहां से आपने डेमोग्रास का फॉर्म बढ़ा है उस पे अगर जाएंगे तो मैंने सारे कोर्स के बारे में मिल जाएगा फिर भी मैं आपको मुटा मुटी बता रहता हूं कि हमारी कोर्स क्या ह सबसे पहला जो हमारा कोर्स है वह है एडवांस एक्सल इस फॉर्म इस पोर्स के अंदर में मैं अगर सिंपल सी बात बलू तो फाइल मेनुवार से लेकि डेवलपर मेनुवार के हर एक टॉबिक को बताने की कोशिज करते हैं फॉर्मले में आपको दो सोच से उपर फॉर्म डैनमिक चार्ट, फॉर्मुले की ट्रेक्स, इस सब चीज़ों के बारे में बताते हैं इस लेवलपर कोर्स है जो है एडवांस एक्सल फोर्वर्किंग पोफेशनल या फॉर्मुला जो भी कह लिजिए इसमें आपको इक्सल का हर एक चीज कवर हो जाएगी इन विल्ड ची दिख करेंगे तो यहां पर आपको दिख जाएगा कि कैसे यहां पर क्या-क्या कवर होने वाला है डिटेल्स में तो पहला हमारा यह है दोस्तों दूसरा हमारे पास जो है ओ है एक्सल वीवीए माइक्रोज पावर प्रोग्रामिंग इसमें हम आप बात आती है कुछ बच्चे पूछ देते हैं कि जब हमने लेवल वन में मतलब की पहले कोर्स में हमने एक्सल के हर एक चीज को सीख लिया बचता किया है तो हमने बोला आपको एक्सल की इन विल्ड जो माइक्रोसॉफ ने आपको इन विल्ड करके दिया है सार अपनी हिसाब से अपने विल्ड चीजे क्रियेट कर सकते हैं अब क्या होता है कि माइक्रोसॉफ यह तो नहीं करता ने कि आपको एक्सल हर जरूर को पूरा कर देता है हो सकता है कि कुछ ऐसे चीजे हो जो कि माइक्सल में अबलेबल नहों आपकी जरूरत हो तो ऐसे चीज क कर सकते हैं ठीक है इसके लिए आप वी यह में खुद के फार्मिले खुद के फंक्शन खुद के ऑटो पैलेट क्रियेट कर सकते हैं जैसे कि मालेजिए मुझे आपको जो मैंने अभी मेल किया है उसको भी मैंने एक्सलिक जरी एक बटन क्लिक करके कर दिया है मुझे हर गंटे हर मने दस पांट बच्चों को मेल करना होता है अपनी क्लास के लिए तो बैर घमेल में जाके लॉगिंग नहीं करता हूं यह एक्सल के साथ सेटिंग करता है एक बाटन प्रेस करता हूं इसके मेरा टाइम बचता है मेरे एक्षि बढ़ती है इसको माइक्रोज करते है एक्सल की भासा में आप आम बोल चाल के भासा में इसको आपका काम बखुद कर देंग अब तीसरा जो पार्ट हमारे कोर्स का है ओ है हमारा एक्सल की कोड्स में एक्सल को को इंक्लूड कर दिया दो चीजे हैं सबसे पहले कि कुछ ऐसे काम है जो कि एक्सल बरी लंदी तरीके से करता है या होता ही नहीं है एक्सल उसको असानी से करता है दूसरी जीट यो डावेस की किनेक्टिवीटी के लिए चाहिए सिक्टूर तो उसकी प्रैक्टिस के लिए एक्सेस आपके लिए एक बहुत अच्छा प्रैटफॉर्म है करके सिक्पल सर्वर और बागे जो है पीछपी बगड़ा हर किसी के पास नहीं होते हैं तो वहां पर हम एक्सेस का इस्तरमाल करते हैं तो आप इन तीनों ओर्स को इन्विजवल कर सकते हैं या फीर एक साथ कर सकते हैं करेंगे क्या है तो बेसिकली एक कोर्स डिजाइन है मायर्स और अपने ऑफिस के अंदर में इन सारे तूल्स और सारे नॉलेज़् की मदद से करती है जिससे और डिजाब काओ कि आप कॉल सेंटर में करते हैं अब प्लीज म्यूट कर लें आपके बैग्डाउंड दा शोर आ रहा है इशाब जी तो मैंने कर दिया कर दो है तो हम बात करते हैं इसमें कि हम करेंगे क्या आप मैस रिपोर्ट सिस्टम क्या होता है जानिए आपके अमालिजी आप एचार में काम करते हैं आप एचार में आप एचार में काम करते हैं यहां पर यूजर कॉल करके किसी अभी आदमी का एक्टेस ले सकता है आप एचार आप एक्साइब आप ले सकता है इसमालिजी के आपको पीजा हड्ट साउद एक्स्ट्रा नमबर जाईए आपको पता नहीं है तो जस्ट डायल को आप ले सकते हैं का अगे इस आप जी आवाज आ जारी मेरी को यजी। झाल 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 कि है तो उसमें क्यालता है कि कॉल जातेएं तो डैलीं के लिए यह देलिए में आपको हर्ड मने की हर दिन और पंदरह पंद्रहसों कॉल आते आपके बाद जै की बारह दों की बंदों की के शार्शाब जहें हम गुर्गाओं भी देते हैं और गुर्गाओं का जो कॉल्स एस्टेक्टेड है वह आपका 3500 आएगा तो आपको कितने वर नंबर आफ इंप्लोई की जरूरत पड़ेगा अमीद जी आप बताईए जर कैसे कल्कुलेट करेंगे आप कैसे बोलेंगे के मुझे इतने बंदे की दुरूरत है अग्याओ इसको अग्याओं तो यह जोड़ी ने कि जो टुवेल बंदे है वो काफी है डैली के लिए ज्यादा या कम भी हो रखते हैं तो इसका इस्तमाल होगा डेटा से कॉल्स डेटा से सबसे पहले हमें अनलासिस करना पड़ेगा ए एच आवरेज हैनलिंग टाइम समझें एक कस्तमर को एवरेज कितना टाइम देता है हमारा जो टेली कॉलर है तो पता चला कि नब्वे शेकिंड राइट और मेरे पास बारा बंदे है मतलब कि 8 x 12 आठ गंटे है नौ गंटे का सिप्टेश में से एक गंटे का लंच है और आठ गंटे हम उसका वर्क लेते हैं तो इतने सकेंस हैं और हमने इसको डिवाइड किया नब्दे से हैं तो मेरे पास 3840 कॉल्स की कैपिसिटी है पर दे और हमारे पास एवरेज कॉल्स कितना आ रहा है तो 1500 तो मतलब कि डैल ही में हमारे पास जो और लेडी बना है एक्जिस्ट है तो हमारा यह है तैइस सो है राइट अब हमारे पास 3500 बंदे हैं 3500 है तो 3500 हम यहां से मैनस करते हैं तो 1160 अब 1160 हमारे पास यह है तो एक बंदे कितने कॉल्स हैंडल करता है तो उसके लिए 96 है आपके पास नहीं आठ मल्टि यहां पे आठ मल्टिप्लाइवाई 60 मिनट में और यह हो जाएगा मल्टिप्लाइवाई अगें 60 सेकेंड में और यह डिवाइड वाइड हो जाएगा 90 सब्सक्राइवाई विल्टिप्लाइवाइड विल्टिप्लाइवाइगा एक बंदा तीन सो दीस कॉल्स लेता है और इसको हम डिवाइड करेंगे अपने तो हमें तीन में के चार बंदी की जरुवत है उसके बाद बैक अप का इस तरह से नहीं किया आप में क्या लगा लिया हिसाब कि कि 1510 टीवाइड बाइड बार तो बार दिवायड बाइड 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 भाइड बाइं पंदर असौर्य एक बंदे के लिए इसमें बंदे कर निकल जाएगा जाएगा सब्सक्राइब करना लेंगे लेकिन आप हमें इस तरह से करना हो एमाइस टीम होती है कंपनी को प्रोफिट दिराने के लिए ऐसे डिसेजन लेने के लिए जो कंपनी सही तरीकिन से डिसीजन समझ गए ना तो इसी को कहते हैं डेटा नेसस जिस सब्सक्राइब करके हमने उसका एच्टी निकाला अपने अटरिन्मिंट शिस्टमन को देखें अपनी कैपेसिटी निकाला रिकौर्मेंंट निकाला और इसके बाद हमने आपना इस निया रोड़ परेगी उप्लेशना ने दूसरा एंगल होगा कि अभी क्या है कि ट्वंप्र 1 गूट्व 7 है तो इसमें क्या है कि मानी जी रात को 9 बजय के बार लेके और और 9 बजय तक वह कम कौल आते हैं वाध्य९ में नहुत से लेके 2 बजय तक काफी ज़रा चुटे ना तो क्या उस पैटर्न पे चार बंदे की जुद पड़ेगी तो उस पैटर्न के हिसाब से भी कल्कुलेशन करना पड़ेगा आपको और हर एंगल से आपको कल्कुलेशन करके एक इंफ्रमेशन एक रिपोर्ट बनाके बहुत पूबिजना होगा ब मैं डिशीजन लेगा कि हाव मेनी पीपल बहायर पूर्दा विलगाओ अमीड जी हाँ जी मैं सही बोला हूँ हाँ सही बागदन अभी जैसे ए तो होगी आपकी काफिशिटी की इसाब से चार बंदे जाहिए राइट अब प्रॉलम क्या है कि फिर आपको निकालना पड़े कि आवर्ली रिपोर्स कि आवर्स कि बार रात के बारा बजे यहां पे एक बजे दो बजे तीन बजे average calls कितने आते हैं तो average calls इसमें 5 आते हैं इसमें 15 आते हैं इसमें 6 आते हैं इसमें 10 आते हैं ऐसी पूरा system चलेगा कि राद के वापस 12 समझें और यह average calls हो गया और यह आपका हो गया टेली कॉलर यहां पर एक टेली कॉलर है दो टेली कॉलर है अब पता चला है कि सुबह 10 में average calls जो है 700 अब 700 आता है तो इसमें दो बंदे 700 हैनल नहीं कर बाएंगे ना इसके लिए तो मुझे यहां पर आख बं गंदे हायर करने पर रखने पड़ेंगे ना को कि एक ही गंटा में calls रेटियो बढ़ गया क्योंकि इसका रेश्ट्यू पर ने कारण क्या हो गया कि 700 x 24 गंटा है तो पर्डे कॉल्स का लिमिट जो है 16,800 चलाए तो मुझे इसकी हिसाब सोच के रखने पड़ेंगे कि साथ सो कॉल अटेंड करने के लिए कितने जरूत परेंगे साथ सो डिवाइड वाइड नैंटी सेकेंट्स साथ बंदे चाहिए इसमें साथ रस है समझ गया है इस इस एंगल से भी आपको निकालना परेगा और आपके बहुत को देना परेगा इसी को बोला रगता है विट प्रड़क्ट कोई प्रड़क्ट है उस पर इंसेंटीव आम में पर इसंटीव का प्रशनिटेंटे लाउं किए का मारा खत्रचा भरेगा अएंब हम्हों चाहिए उससे प्रॉफिट कितना जननी में टी होगा और प्रॉफिट और फिट हमारा और नॉर्मल बिदाउर सन्टीव क्या प्रोफिट है विद सेंटीव किया प्रोफिट आएगा दुम्हों का क्या रोध प्रसिंटे países मान आपने बोला कि वाई तुम ज़्यादा सेल करो हम तुम को ज़्यादा इंसेंटिव देंगे तो 500 रुपया आपका बढ़ा और 500 रुपया बढ़ा मतलब कि आपका और आपका जो पॉफिट जो है पांचों सेल हुआ आपका प्रोफिट पचास हो गया और पता चला है कि आपने क्या किया 40 इंसेंटिव दे दिया एंदि लाक्ष आपकी प्रोफिट तो दस ही बचाना तो क्या फैदा हुआ हुआ है तो तो कितना इंसेंटिव का परसेंटेज रखें जिससे सेल बढ़ेगा आसे बढ़ने से अमारा प्रोफिट गेन होगा कि अगरहां पांचों सेल होता है तो पांचों सेल में प्रोफिट हुआ तो आपको रखली बता रहा हूं लगिए इस त्रह की इनसेंटिव के लिए आपको डेटा मुए करा जाता है। जैसे कि sales का data, sales की मुई जाकर के sales का data, calls के लिए आपको calls का data मुई जाकरा जाएगा, उस data को summary बनाके और इस तरह की calculation करके एक attractive report यार किया जाएगा और उस report में कई सारे angle से उसको देखने के लिए कई सारे trigger दिया जाएगा इस पर बटन करते हैं और फिर उस button पर click करके देख यूजर हर एंगल से report को देखेगा, इसको हम लोग KPI report भी देते हैं की और performance indicator, अलग-अलग key के जरियत performance को indicate करने वजा report भी कहा जा सकता है, लेकि इन सा को करने के लिए आपको Excel की knowledge चाहिए, BVA की knowledge चाहिए, क्यों? क्योंकि जब आप करने बैठेंगे तो आपको data और problem दिय जाएगा, अब उसकी solution हो सकता है, Excel में available हो, हो सकता है, Excel में available ना हो, तो फिर आपको BVA की मदब लेने पजाएगे, अब BVA नहीं भी करोगे तो फिर भी आप report को कर सकते हो, manually, but manually में क्या होगा, कि दो problem होगी, एक तो time आपका consume ज्यादा होगा, और साथ में आपका accuracy काम होग क्योंकि अगर आप 500 data entry करते हैं, तो उसमें 5 से 15 गलती होने की chances हैं, लेकि वही system आपका data entry करता है, तो 500 होगे, 500 होगे होगे होगे, क्योंकि system entry करेगा एक particular conditions पे, जब तक conditions फुल्फिल नहीं होगा, और इंटी accept नहीं करेगा, इसलिए automations पे जदा जोर देना चाहिए, जिस हमारा reports quickly बनें और हमारा accuracy बनें, अमिर जी, रिशाब जी, मैं सही बोलना हूँ, तो यही सारी चीजे हमारे course में include होगा, अब बात करते हैं, preparation of the learning, कि इसको सीखने के लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपके एक दो घंडे का practice time होना चाहिए, अब आप एब बोलो सब भी काम करता हूँ, तो मैं वहीं पर practice कर लोगा हूँ, जी नहीं, practice का मतलब कि आपके पास, सिर्फ जो मैंने प्रहाया उस तरह की practice करने का, जिसमें आप महीं प्राइव चीज़ों प्रैक्टिस करेंगे, सिक्ट्वेंस में ठीक है, तो practice के लिए time का होना ज़रूरी है, सेकेंड चीज़, आपको थोड़ी सी mathematics पे भी practice करना होगा, ऐसा इसलिए बोलना हूँ, कि आप लोग सारे के सारे working professional है, college छोड़े हुए, प्रहाई छोड़े हुए, काफी time हो गया होगा, आपका mind prepare से set नहीं है पढ़ने के लिए, और आप test करना चाहते हो, तो एक कोई भी book उठाओ, और आप उसको आदा गंटा पढ़की बता दो, हमें लग रहा है कि आदा गंटा जब पहले आपको नीद आ जाएगी याथ आँखों में जलन होने लगेगा, और नीद ना आने की बिमारी होगा, तो आँखों में जलन होने लगेगा, नहीं तो नीद तो 100% आने ही आने है, ठीक है, तो mathematics आपको VBA को support करेगा, logics मनाने के लिए, साथ में आपको mind को prepare करेगा, study के लिए, उसके बाद आपको पहले से basic Excel पता होने चाहिए, अब problem यह है कि आपको basic Excel कितना पता है, I don't know, तो उस case में हम आपको एक link बेजते हैं, जो कि level 2 जिसका नाम है, साथ आप में हो सकता है, तो आप देखे होंगी हमारे website पे, यूटूब पे, मैंने ये YouTube का link है, मेरा ही है, ये pre-recorded video है, जो कि 4-5 गंदेगा है, जिसमें Excel के बहुत सारे basic concept को हमने किया हुआ है, ठीक है सर, तो मैं चाहता हूँ कि इसको आच्छी तरीके से देख ले, झाहता हुआ है? OS effectiveness झाहता हुआ झाहता हुआ है स्चिप 해 तो मैं यह आपको mail कर रहा हूं और तीसरा जो है हमारे प्रिशाप जी है इस उठा लेता हूं तो यह रिकॉर्डिंग जो है आप लोग को मैं बेज देता हूं आप लोग इसको देख लिजेगा इस चार पांच घंती की वीडियो जाए तो डाउनलोड होने में टाइम लगेगा ठीक है तो आप इसको बिना डाउनलोड करने करके ही देखें तो सही रहेगा आप आप आप